सेट फॉर्थ , अभी एक वर्ड आता है सेट ओफ अभी बताओं सेट ऑफ का भी मतलब होता है to begin किसी यात्रा के लिए रहाना होना to begin a journey , ठीक है , सेट ऑफ का भी मतलब होता है और सेट फॉर्द का एक मतलब बिगे अजरनी भी भी होता है यह exam में बहुत बार आया है, set forth exam में बहुत बार आया है, set off की तरह कुसी यात्रा वगेरा को start करना, he set forth on a voyage, voyage का मतलब है समुदरी यात्रा वगेरा जो होता है, start किया, लेकिन एक set forth का मतलब होता है, किसी चिसको explain करना, describe करना, जैसे, he set forth, many ideas before us, उसने हमारे सामने बहुत सारे ideas रखा, explain किया, describe किया, तो set forth बहुत बार exam में आया है, okay, यह set forth का एक मतलब यात्रा वगेरा start करना है, और एक set forth का मतलब है, किसी चिसको समझाना, अच्छे से ideas वगेरा, express करना, तो अभी हम दो phrasal work और आगे बढ़े थे, अभी set on किया था हमने, set on या set upon का मतलब हमला और एक determine, और एक है set forth, set forth का एक मतलब होता है, किसी चिसको express करना, अच्छे से explain करना, और एक spread का forth का मतलब होता है, begin journey, यात्रा वगेरा start करना,